और संग के प्रमुक मानिय मोहन भागवत जी के भी मुव्मेंट में अनावश्यक परशानी पैदा करने की कोशिश की गई और एक बार तो मैं स्वैम भुक्त भोगी हूँ जब मैं पटना से चुनो लड़ रहा था तो पटना के कंकरबाग में उत्तर पदेश के मुख्यमंत्री जी मेरे प्रचार के लिए आने वाले थे तो उनके हेलिकॉप्टर को उतरने के नमत्य नहीं मिल रही थी वो छे घंटे लेट आए तो ये तो प्रधान मंत्री और पार्टी के राष्टी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री की मैंने बात बताई आपको आपको मालूब है कुछ दिन पहले पार्टी के एक काउंसलर मनीश शुकला की हत्या की गई थी और उसमें उन्होंने वीडियो के द्वारा ये बताया था कि किस प्रकार से हमें हमारी हत्या हो सकती है और उनकी बहुत जगन दुर्भागी पुर्ण हत्या हुई उसमें कुछ लोग पकड़ाए हैं उनके खिलाफ क्या कारवाई होगी आगे वाला समय बताएगा आज इन तमाम राजनीतिक हत्या और अत्याचार के खिलाफ भाजपा के द्वारा एक मार्च का योजन था जिसका हम नाम देते हैं जो उनका सची वाले है उसकी और मार्च करने की बात थे इतना हमला किया गया लगभग एक लाख लोग उस मोर्चे में थे और हमारे लगभग पंद्रह सो कारकरता खायल हुएं पंद्रह सो और आपके सामने हम यह बताने आये हैं कि जो हमारे प्रमुक कारकरता खायल हुएं उसमें अर्विंद मेनन जो हमारे राष्टिय सची हुएं नाशनल सेगेटरी वो घायल है राजू बैनर जी जो इस्टेट के उपाध्यक्ष हैं वाइस प्रेसिडेंट हैं वो वमिट कर रहे हैं और ही इस हॉस्पिटलाइज्ट इन अपॉलो हॉस्पिटल शिवाजी शौन्रॉय सर पे चोट लगी है वो नौर्स कलकटा के प्रेसिडेंट हैं और जो हमारे युवा मोर्चा के राष्टिय धक्ष हैं तेशिस सुरिया उनके साथ भी धक्का मुकी की गई और बाकी तुम्हें सारी चीज़ें टीवी पर आई हैं मैंने सिर्फ आपको प्रमुखलो का नाम बताया है आज कल ममता जी लोकतंत्र की दोहाई बहुत दे रही थी कुछ दिनों से मार्च भी निकाल रही थी ममता जी आपके प्रदेश में आपके मुख्यमंत्रिकाल में क्या होता है विरोज की जगा है या नहीं आपके प्रदेश में तो काटून बनाने पर भी गिरफतारी होती है मीडिया की और अगर कोई विरोज में स्वर बोलता है तो हत्या होती है और इसका कारण बहुत स्पष्ट है इसका कारण ये है कि त्रनमुल कॉंग्रेस और ममता जी के अंदर की राजनीतिक जमीन खिसक रही है और इसका प्रमान पिछला लोग सभा का चुनाओ है जहां बीजेपी ने अठारा सीटे प्राप्ते की आपको मालू मैं अठारा लोग सभा के सीटे है और सबसे अश्र लगता है जिस पार्टी ने ये खिंसा का तांडव शुरू किया सीपीम आकिल वो भी पिट रहे हैं खामोश रहते हैं और कॉंग्रेस पार्टी के बारे में तो जितना कम कहा जाए उनका तो शायद करीब करीब वजूद ही नहीं बचा है उपरे बंगाल में बीजेपी स्ट्रॉंगली कंडेंस दिस बार्बरिक ट्रीट्मेंट बाइ बिंगॉल पुलिस अन सीनियर लीडर्स अथा पार्टी बीजेपी इसकी पूरी भर्सना करती है यह जो बरबरता पूर्ण आचरन हुआ है और हम यह बहुत विनमता से कहना चाहते हैं ममता जी और टीमसी को कि अगर आपको लगता है कि लाठी से और पुलिसिया दमन से आप भाजपा के विस्तार को बंगाल में रोक लेंगी तो आप इसमें सफल नहीं होंगी पहले भी आपने रोकने की कोशिश की देखा हम लोग 18 पहुँच गए बीजेपी बंगाल में और पूरे जमीन के संकेत ये बताते हैं कि अगला विधान साबा का चुनाओ जब भी होगा तो बीजेपी के सरकार बनना वहां तैह है लोग वहां बदलाओ चाहते है इसलिए खौफ का महौल, डर, दमन ये कारवाई की जा रही है इसके हम बहुत भर्षना करते है और एक बात हम और कहेंगे दिल्ली में सेल्फ अपॉइंटेट लिबरल्स बहुत हैं जो देश के लोकतांत्री का धिकारों की बात करते है भाजपार आज में कोई घटना होती है उसकी जाच भी हो रही है कोट में तो ये तक कह दिया गया कि आप कोट के नियंतरन में जाच करा लीजे उसको लेके इतना हला लेकिन बंगाल के पुलिस के दवन पर खामोशी ये क्या है ये ये क्या है। ये लिस ही प्वे थेव लिद थेंटनदेंढ दित्र स्थ? ये अपोइज लबरोंने बंधि स्थ? also shows that the entire saga of torture of Bengal administration and police and the brutal suppression of opposition voice is of no importance to them तो विरोध की आवाज को दबाया जाए ये उनके लिए विशा नही है और ये कोई नही बात नही है केरला में भी जब संके स्वमसेंगों को मारा गया सैकडों की संख्या में तब ही वो खामोश रहते हैं लेकिन